हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे।
आज हम बना रहे हैं एकदम डिफरेंट टाइप का चाउमीन। अब ये चाउमीन देखकर आप बोलेंगे येलो कलर का चाउमीन कौन बनाता है, तो ये चाउमीन मेरी मम्मी का स्पेशल है। हमारे घर के बच्चे इसे नानी का चाउमीन कहते हैं, क्योंकि सब लोग को चाइनीज़ वाला चाउमीन पसंद नहीं आता है। खासकर अपने घर के जो पेरेंट्स हैं वो चाइनीज़ वाला डिश पसंद नहीं करते हैं। तो मेरी मम्मी ने एक दिन अपने हिसाब से इसे बनाया, जो कि बच्चों लोग को बहुत पसंद आया। अब सब बच्चे इसे मांग मांग कर खाते हैं और कहते हैं कि ये नानी का चाउमीन ही अच्छा है। तो मैंने सोचा क्यों ना ये रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूं। एक बार आप इस तरह का चाउमीन बना कर देखिए, उम्मीद है आप लोगों को भी पसंद आएगी ये नानी की चाउमीन। हम यहाँ पर लिए हैं एक आलू कटी हुई, गाजर, यहाँ पर मटर, थोड़ा हरा धनिया पत्ती, हरी मिर्च और एक प्याज। और चलिए हम आप बनाते हैं आज नानी का चाउमीन।
पहले एक कढ़ाई में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, उसमें हाफ चम्मच जीरा डालेंगे। यहाँ पर मैं कुछ कड़ी पत्ता डालूंगी। मेरे पास फ्रेश कड़ी पत्ता नहीं था, इसलिए मैंने ड्राई करके कड़ी पत्ता रखा था, उसे डाल रही हूँ। आप यहाँ पे फ्रेश कड़ी पत्ता डालिए।
इसमें हम कटा हुआ आलू डाल के पहले भूनेंगे। आलू थोड़ा लाल हो जाएंगे तब हम और वेजीज इसमें डालेंगे। आलू थोड़े पक गए हैं। आलू को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए उसे मैं पहले डाल दी हूँ। अब मैं यहाँ पे गाजर ऐड करूँगी और उसके साथ ही मटर और हरी मिर्ची। इनको थोड़ा भून के तब मैं प्याज ऐड करूँगी। अब इसमें मैं प्याज ऐड कर दूँगी और इन सबको भूनेंगे। अब इसमें मैं स्वाद के अनुसार थोड़ा सा नमक ऐड करूंगी और मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर ऐड करूंगी। अब आप लोग बोलेंगे चाउमीन में हल्दी कौन डालता है, तो जी हाँ, मैं ये चाउमीन एकदम अलग तरीके से बना रही हूँ। जैसा कि आप लोग जानते हैं, हम इंडियन लेडी कोई भी खाने को अपने अनुसार ढालने में माहिर हैं। अब इसमें मैं बॉईल किया हुआ चावल डाल दूंगी और डाल के मैं इसे अच्छी तरह मिला लूंगी।
अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए।
अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा फ्राई किया हुआ मूंगफली डाल दूंगी और थोड़ा सा धनिया पत्ती।
आप इस तरह से एक बार चाउमीन जरूर बना के देखिए, यकीनन आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा और थोड़ा डिफरेंट स्वाद भी लगेगा। चाइनीज़ वाला चाउमीन तो बहुत खाए हैं, एक बार इस तरह का indian chaumin बना के देखिए। और इसे और चटपटा बनाने के लिए मैं थोड़ा सा नींबू निचोड़ दूंगी, जिससे कि ये और चटपटा बन जाएगा और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। लीजिए, हमारा चाउमीन तैयार है, indian chaumin तैयार है हमारा। चाउमीन को हम सर्व करते हैं। देखिए एकदम खिले खिले बने हैं और बहुत ही टेस्टी बने हैं।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड शेयर करिए। मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब करिए। Thank you.